तो नवरात्री चल रही है और नवरात्री अभी चालों नहीं है लेकिन इन वीडियो आपको नवरात्री में में अदिस, अमर्कंट डख लगो, अमराथन तक वीडियो मैं बाल में अन्यूवंगा, लेकिन रथनपूर आया हूँ इस्यbeit उसद्जियो नवरात्री पकक से तक यहां का मार्केट जो आप लेना चाहिए या जो भी आप लेना चाहिए आप ले शक्ते हैं प्रांगन तक ऐसा मार्केट थोड़े से दूर तक खतम हो जाता है तो यहां पर देखिए अनारात्री के पंचमी विसे इसके दिन यह वीडियो आपको देखने मिल रहा होगा कि आप देख रहे होंगे पंचमी के लिए तो यह तलाब जो पुरा कमल से या खोकमा भी कह सकते हैं पुरा ठका हुआ है कि देखिए अंदर भी प्रवेश दौर से पहले तक मार्केट लगा रहता है तो अशार लेना हो जो कुछ भी लेना हो आप ले शक्ते हैं कि अगर आगे मिशुल को सेवा जूता चपकल यहां रखे लिखा हुआ है तो वहां पे चलो जूता चपकल रखते हैं अच्छी हमारे जूते स्केफ रहे तो यहां पर आप रख सकते हैं और यहां से नंबर की खंड में आपने रखा है तो मंदिर प्रांगण में जो पंचमाजमादिर जोदी तरह हो रखते हैं और नवरात्री की पूरी तयारी यहां चल रही है और चप्वेस सारीक से नवरात्री लग रही है तो हपते भर का समय बच गया है और पिछले बाद जब माया मंदिर आया था हमर कंडग जाते हुए दोस्ता के साथ कि सोर के साथ तो उसको क्या उस टाइम कंटीनिव तीन साल तक जलाना पड़ता था जो उन लोगों के परिवार के हां से जलाते थे तो यहां से हम आपको अंदर ले चलते हैं और अभी खाली है नवरात्री में ट आपको माता के भी दर्शन करा सकी जो कि वहां पे मुर्थी का फोटो वीडियो लेने के लिए मना किया जाता है परमिश्ण लेकिने क्या कोशिश करेंगे अगी दर्शन हो जाए और प्रतनपूर के दिहास के बारे में आप सभी जानते होंगे बहुत पुराना अंधिर है कि यह है और कुछ-कुछ तेवी दर्शा के लंडिर है पुराने और यह बहुत पुरान है और यह जो प्राव है छोटा सा वहां पे यहां के राजा परके माता की पूजा करते थे थे और वह सारी के हाथ सवाथ को ही फोटा होंगे अए आनियों कि यह जो है जिपकर के आगे बढ़ लूए हमारे पास वांसे जो और मंदिर में आप अब दर्शन करवाते हैं जिन्न मंदिर और पिछे स्वन देर वाटिका गुमा करांकों और वह वाला जो मंदिर देख रहे हैं आप शीव मंदिर है सुटिंग की स्थापना हुई है वहाँ तो अधिक के लिए नीचे सीधियां उतरना पड़ेगा कि अटो कि जाओ आधिए चाहिए चाहिना का सूदिया हुई है और कि अगों कि अगलिया तम आधे यहां निंदी के लिए निदेधि-फैर में तुम्हे ने फोटोपीश दीया है तो उसके बाद भूत ना मना है बहस होगी थी पहले मना करते हैं खीच लिए है और इसके बाद भड़त रहे हैं और यह माता की अखंड जोती जो कि कई सालों से निरंतर जल रही है कभी इस जोती को बुझने नहीं दिया गया है जोप अगर्वत्ती लिए जाना मना है तो आप इसके जलाएकर आती करके रुंगुजा करके अना वह अमसा कर डाना पड़ेगा तो जितना पूली को मैं आपको दिखाता हूं आगे तक और अंदर फोतो और वीडियो बंद रहे तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा तो यहां के देखिए एक एक सेक्स्ट्र डिटेलिंग मूर्थी मत्वीरों का मंदिर के पूरे मंदिर और यहां पर आप एक एक करके पूरे भगवायन का दर्शन करते हैं चोटी-चोटी मूर्पों रखुए यहां पर नाम दिखा है तो विश्णुजी महाविर स्वामी लादी देवा बहुत सार है आपको यह देखिए और यह मंदिर के दोजा देखिए आप और बारिश शुरू होने वाली है ऐसा लग रहा है अच्छा-कासा और हमको जाना है आगे तो फिलाल नहीं से चलते हैं स्री महाकाली अच्छि तो यहां पर जो सीला लेख है उनके बारे में महत्पुर्न जानकारी है पुरा डिटेलिंग है आप पढ़ सकते हैं वीडियो पॉस्ट करके चलते हैं बस जीव मंदिर का दर्शन करेंगे और आपको थोड़ा सा बगीचा घुमाता हूं लादन घुमाता हूं और बारिश पहुँझ जदा तरीके से शुरू होने वाली है ऐसा लग रहा है खावा भी बाहुझे थंडा हो चुका है और बहुँझ ज्यादा होने के साथ सांसी अ कि भॉक्त अच्छा महसूस हो रहा है तो तो नवरात्री की तैयारी चल रही है और मैं पिछले बार भी आया था तो मुझे अच्छा सेयादा मैं 20 सितंबर को या 21 सितंबर को रतनपुर आया था फिर अमर गंड़ा गया था वहां से कृट और यहां भी अपन चलते हैं जो आपको एक से दो मिनेड़ में जल्दी से जल्दी दिखाने की कोशिस करूँगा क्योंकि बारिश भी शुरूर ने आले माता का माता का पुरे जोती कच और इधर भी तलाब है देखिए मनावती इस्थल यहां पर लिखा हुआ है यह बड़े से तलाब है और यह शिव मंदिर आप देख सकते हैं कि बहुत ही आकर्षाक और बहुत ही सुन्दर शिव मंदिर है और यह लगभग 10 साल हुए है इसक लेकिन मुझे जहां तव्याद है वही है तो यहां पर दर्शन करने के बाद हम इधर जाते हैं थोड़ा सवाटी का आपको एक दो मिनट भूमा लटाओं अराउंड फिर उसके बाद वीडियो एंड करेंगे और यहां पर मंदिर कि देखिए गाड़ कि ज्यादों गुमने के लिए यहां बड़ा उतना बड़ा लारन नहीं है और हम देख सकते हैं कि पूरे नारियल और चीन के पेड़ है यहां पर बस बस यही देखना बाकी रह जाता है पूजा संग फलाना धेकाना यह सब आपको देखने मिल जाता है पता नहीं इंसान कहां कहां अपने नाम अंकित कर देगा एक दिन ऐसा भी दूर नहीं रहेगा जब आस्मान में भी छेद करके अपना नाम लिखेंगे इंसान तो अभी इधर आप गाड़न देख सकते हैं ज्याद दूर नहीं जाएंगे वहां फिर दी तो चलो आप वीड होने वाली है और आगे हमारा सफर और है तो चलो वीडियो यहीं अंड करते हैं वीडियो पशंद आया हो तो वीडियो लाइक सेर जरूर कीजेगा और हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलेगा तब तक ले जय हिन जय भारत जय शत्तिसगार्ट जय मात अदी